कि जिस अतीक अहमद के खिलाफ पीड़ित परिवारों ने मुकदमा दर्ज कराया उसके परिवार के खिलाफ,
जो उमेश हत्याकांड है यहां से जन्म लेता है। कैसे? लेकिन ये बात अब सीधे सदन में उड़ गई। शिवपाल से लेकर अखिलेश यादव से लेकर अन्य लोग बसपा विधायक रहे राजू पाल के हत्याकांड के बाद में एक नई कहानी का सिरा जुड़ गया है जिसका नाम है उमेश पाल हत्याकांड। नमस्कार, मेरा नाम है durgesh mishra, हाजिर हूं एक बार फिर से naye mudde के साथ में। उत्तर प्रदेश में इस समय बड़ी गर्माहट बनी है चुनाव के बाद में, शासनिक प्रशासनिक और हत्याओं और लूट के बाद में। अब आप सोच रहे होंगे कि लूट की बात कौन सी है। लूट की बात का हम जिक्र करेंगे बाद में, लेकिन पहले बात कर दें हत्याओं का। दरअसल कहानी शुरू हुई 2005 से। वो 2005 क्या था, उसके बाद में उमेश हत्याकांड अब जो कल हुआ, जो आज हुआ, उसके बाद में ये कांड क्या है, कौन है उमेश पाल और कौन है राजू विधायक। तो शुरुआत करते हैं 2000 पहले की। दरअसल इलाहाबाद में जिस सीट से अतीक अहमद विधायक थे, उसके बाद वो सांसद बने और सांसद बनने के बाद में वो सीट हो गई खाली। खाली होने के बाद में उस सीट पर राजू पाल को बसपा से टिकट मिली और उन्होंने अतीक अहमद के भाई को यानी कि अशरफ को हराया, और जिसके बाद ये जो उमेश हत्याकांड है यहां से जन्म लेता है। कैसे? उस समय जब राजू विधायक बने, राजू पाल, तो उसके बाद दुश्मनी हो गई अशरफ की और राजू पाल की, और राजू पाल की दुश्मनी का खामियाजा 2005 में उनको अपनी मौत देकर देना पड़ा, यानी कि उनके गिरोह ने उनकी मौत कर दी। ऐसा अभी तक केस चल रहा है। उसके मुख्य गवाह कह सकते हैं कि गवाह के साथ साथ वो वकील भी थे जिनका नाम था उमेश पाल। दरअसल उस केस को उमेश पाल गवाही के तौर पे भी थे और वकालत के भी तौर पे थे। वो 2005 में उनका अपहरण हो गया, यानी कि उमेश पाल का। और उमेश पाल के अपहरण में कल वो कचहरी पहुंचे इलाहाबाद, और इलाहाबाद से जब वो लौटे अपने घर की ओर, अपने घर में घुसने ही वाले थे, तो उनकी गिरोह ने या यूं कहें कि हत्यारों ने गोलियों से और बम से उनको मौत के घाट उतार दिया। लेकिन इतना ही नहीं हुआ, उस मौत के घाट में दो गनर बड़ी हालत खराब, एक की तो मौत हो गई और एक अभी अस्पताल में भर्ती। यानी कि इस केस में 2005 में, 2005 में जो कांड हुआ वो अब 2023 में डबल कांड हो गया। एक सिपाही की मौत और एक गवाह की मौत और वकील की मौत, यानी कि दो की मौत फिर से जुड़ गया केस, एक नया केस।
हालांकि पुलिस ने अपने बयान दिए हैं कि वो अब ढूंढेंगे, जांच करेंगे और फिर से गिरफ्तारी करेंगे। ये बात सिलसिला चलता रहेगा, लेकिन ये बात अब सीधे सदन में उड़ गई। शिवपाल से लेकर अखिलेश यादव से लेकर अन्य लोग भी अब सीधे आतुर हो गए हैं योगी की पुलिस पर। अब हो भी क्यों ना साहब, योगी की पुलिस के नए-नए कारनामे हैं कुछ पुलिसकर्मियों के। सब पुलिसकर्मी को हटाकर बात करेंगे ना, कुछ पुलिसकर्मियों की बात करेंगे जिनके कारनामे अब उत्तर प्रदेश में बड़े फेमस हैं। जिला पड़ता है कानपुर, और उस कानपुर में पुलिसकर्मियों ने ही, दरोगा और सिपाही ने ही एक व्यक्ति को साढ़े पांच लाख रुपए लूट लिए। सुना नहीं होगा आपने, ये सुना होगा कि कोई चोर लुटेरा और लफंगे ने लूटपाट करी, लेकिन यहाँ तो पुलिस ने ही लूट ली है। हालांकि पुलिस ने इस केस में मुकदमा दर्ज किया है और जेल भेजने की पूरी तैयारी है। ये आप बयान भी सुन लीजिए। लेकिन
आज थाना सचेंडी पर एक शिकायत प्राप्त हुई, जिसमें एक व्यक्ति के द्वारा आरोप लगाया कि कल दिनांक 22 फरवरी को जब शाम के समय वो वापस अपने घर लौट रहा था तो थाना सचेंडी क्षेत्र अंतर्गत दीपू चौहान ढाबे के पास तीन पुलिसकर्मियों ने उसको रोका, जिसमें दो पुलिसकर्मी सादे वस्त्रों में थे और एक पुलिसकर्मी वर्दी में था और उसको डरा धमकाकर जबरदस्ती उससे पांच लाख तीस हजार रुपए छीन लिए गए। इस सूचना पर सचेंडी थाना प्रभारी के द्वारा जब जांच की गई तो उसमें सत्यता पाई गई। उन तीनों पुलिसकर्मियों की पहचान उप निरीक्षक यतीश कुमार, हेड कांस्टेबल अब्दुल राफे, ये दोनों सादे वस्त्रों में थे और वर्तमान में पश्चिम जोन मुख्यालय में तैनात हैं। उसके अतिरिक्त उप निरीक्षक रोहित सिंह जो कि थाना सचेंडी पर तैनात हैं। इन तीनों पुलिसकर्मियों को तत्काल हिरासत में लिया गया। जो वादी हैं, पीड़ित हैं इस प्रकरण के, उनके द्वारा जो तहरीर दी जा रही है उसके आधार पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करके अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है। तीनों पुलिसकर्मियों को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है।
इस पूरे वीडियो में कहानी दो हैं। उत्तर प्रदेश में 2024 यानी कि भारत में 2024 के पहले उत्तर प्रदेश और उत्तर के प्रदेश में जो वर्तमान की स्थिति कानून व्यवस्था को लेकर और चीजों को लेकर है, वो वाकई में सवाल खड़े करती है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो, कुछ जानकारी मिल पाई हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। और हाँ, आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर बटन जरूर दबाएं। और हाँ, हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर को भी फॉलो करें, जिससे आपको नई नई जानकारी समय समय पर मिलती रहेगी। नमस्कार।